तो देखिए यहां पर मैंने आपको बताया था कि किस तरी किसे नंबर नेम्स लिखते हैं ओके तो नंबर नेम्स मैं आपको अलेड़ी बता चुकी हूँ अब बागी का आपको खुद करना है तो यहां पर मैंने आपको नंबर नेम्स पताया थे ठीक है तो मैंने आपको नंबर नेम्स पताया थे यहां पर ओके तो टू हंड़ेड़ बन टू फाइव हंड़ेड़ तक आपको क्या करनी है काउंटिंग लिखनी है टू हंड़ेड़ बन टू फाइव हंड़ेड़ तक आ तब आपको काउंटिंग लिखने है तैन उसके बाद आपको क्या करना है तो फिल इन में कोशन नमबर थी में 25 में देखें आप कि किस तरीके से कोशन हुआ है तो पहले नमबर में आपका लिखा हुआ है 207 208 और 209 तो यहां पर आप किस तरी से की से लिखेंगे देखेंगे यहां आपका लिखा हुए 207 208 और 209 तो आप यहां पर लिखेंगे गे जो आपका नमबर लिखा हुआ है आप यहां पर यह देखी फरस्ट वाला तो टूनेड़ आपका क्या जाएगा 210 तेन 211 तेन 212 ओके जैन 213 इसे तरीके सापके सारे नमबर आ जाएंगे जितने भी आपके ब्लॉक्स होंगे आप उतने नमबर तक काउंटी लिखतेंगे ओके देन आपका कोशन नमबर बी में देखिए और आपका क्या है 321 है देन उसके बाद क्या जाएगा आपका 322 ओके देन देखिए उसके बाद 23 लिखा तो इसके बाद क्या जाएगा 23 लिखा तो आपके आजाएगा 151 लिखा 52 लिखा तर आपका क्या जाएगा 153 आजाएगा 154 आजाएगा देन 155 आजाएगा उसी तरह के सारी नमबर हो जाएगे 156 आजाएगा 157 आजाएगा जितनी ब्लॉग भी आप क्योंगे उतने नमबर सक आप काउंटिंग लिख देंगे ओके दी भी ऐसी तरीके से करना है डी तो आप इस तरीके से कर लेंगे अब यह देखिए कौशन नमबर 26 में कौशन नमबर 1 राइड दी नमबर नेम्स ओके तो नमबर ने यह लिखा हुआ है देखिए एक आपके लिए किया भी गया यहां पर भी देखिए वन किया गया है कि 246 लिखा ओके तो इसी तरीके से आपको सारी लिखने है ओके तो यहां बर आप यह वाला लिखेंगे 219, 270, 300, 314, 367, ओके इसी तरीके से आप इस तरीके से आपको सारी नमस लिखने है उसके आप फिल इन करना आपको दिखेंगे कोशन नमर टू में किस तरीके से यहा पर पैटर दिया तो देखेंगे यहा पर देखेंगे जो कॉशन 62 okay then 264 आ जाएगा then 266 आ ठीक है इसी तरीके से आपके सारे नमबर्स आ जाएगे अब आपका खरना होगा 323 223 24 तो आपके इसी तरीके से ये नमबर्स हो जाएगे जैसे कि ये निम्मर लिखा हुआ आपका 178, 177, 176 तो देखिए, बैक काउंटिंग रिखी हुए है तो आपका 176 के बाद क्या आजाएगा 175, 174, then 173, 172, 171, and 170 इस तरीके से अब सारे नंबर्स फिल कर लेंगे Then हम देखेंगे कॉशन नंबर 3rd, C तो C में देखिए, आपका यह है C इसको आप देखेंगे तो आप क्या देखेंगे आपर पैटन क्या बन रहा है इसका पैटन बन रहा है 320, then 322, 324 तो आप क्या आजाएगा 326, then 328, then 330, 330, then 332 इसे तरीके से आपके सारे नंबर्स यहाँ पर राइड करेंगे अब आप देखेंगे, कॉशन मर्दी को, कॉशन मर्दी आपका चुड़ा है वो क्या है दिको आप देखेंगे, तो 484 है उसका गैप है, फिर 482 है तो इसका मतलब है कि आपकी सारे यह काउटिंग है बट बैक काउटिंग है, ओके 443, 83 आजाएगा फिर आजाएगा, 481 तो इसके बाद आपका आजाएगा, 479 ठीक है उसके बाद आपका आजाएगा, 478 देन, 477 एन, 476 ठीक है, 476 तब आपके नमबर आजाएगा, आपका कॉशन नमबर E है, तो E में दिखेंगे, आपका 200, 210 तो आपका कि अजाएगा, 220 30 आपको लिखाएगा, उसके आपके आजाएगा, आपका 200 240 आजाएगा, देन उसके बाद आपका क्याएगा, 260 आजाएगा, ओके इसी तरीकेद्स आपके सारे नमबर आजाएगš टो घूंड़ेट परना तो आपका आजाएगा 220 देन आपका आजाएगा 240 ओकी 40 आजाएगा देन 250 आजाएगा ओकी धेन 260 आजाएगा आपका देन 270 20 and 280 इसी तरीके साफ के सारे नंबर्स आज रहेंगे ओकी तो यह आपका हो गया कोशन नंबर 26 आपका कंप्लीट हो गया अब 27 में आपको क्या करना है काउंटिंग लिखने हैं 501-2000 तक ओके तो यह आप लिखेंगे यह आपर पहले 512600 तर लिखने हैं फिर 2700 फिर यह आपको क ठीक हैं तो यह आफ वर्ण्म में लिखेंगे तो जिस तरीकी से आप राइट करते हैं करते हों सी तरीकी साबको राएट भी करना राइट फिर यहां पर इसका लिखने से आपको फिर उ Labs में लिखने हैं और आपको तो 29 प्य नंबर तक आप यहां तक करेंगे पूरा उस्क क्लास में करवाँगे, ओकी थैंक यू सो मच